नश्क्राइब दोस्तों, आज की डेट है 28 मई 2018, स्वागत है आपका पहलीं बूश्टर न्यूज डिस्केशन में, इस वीडियो में हम हिंदू प्लस प्लस पी आईबी के इंपोर्टेंट न्यूज डिस्केशन करेंगे, सबसे पहले इंपोर्टेंट आर्टकल वूमन लेवल के ओफिसर के द्वारा, ये डिवीजन बाकी मिनिस्टरी के साथ, डिपार्टमेंट के साथ, कोडिनेशन इस्टाबिस करेगी, ताकि कॉंप्रिहेंसिवली वूमन की सेफटी को इंशोर किया जास के, देखो वैसे तो सरकार ने बहुत सारे परियास किये हैं, हमार द सी और एस्टी, यानि सेडिूल कास्ट और सेडिूल ट्राइब लोग के खिलाफ जो अपराद होते हैं, उन इस्टी से भी डिल करेगी ये डिवीजन, क्राइम अगेंस चिल्डरन, बच्चों के खिलाफ जो अपराद होते हैं, उन पर भी फोकस करेगी, इसके लावा की ट्राफिकिंग करके लाया जाता है, और काफी बार ये भी पटने को मिलता है, निपाल से भी महिलाओं को ट्राफिकिंग करके लाया जाता है, उनको नोकरी का जहांसा दिया जाता है, और यहां पर आके उन्हें सेक्स के धंदे में धखेल दिया जाता है, तो इस चीज को रोखने के लिए भी काम करेगी यानि कोडिनेशन इस्टाबिस करेगी विविन मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट्स के बीच ये डिवीजन जो की मिनिस्ट्री ओफ होम अफेर्स के अंदर इस्टाबिस की गई हैं वैसे दो जो इशूज है आगे और भी दिये गए हैं प्रिजन रिफॉर्म्स हमारी जेले ठसा ठस भरी हुई हैं प्रिजन्स में बहुत सारे रिफॉर्म्स लाने की अवशकता है आज के समय में जिस पर फोकस करेगी ये डिवीजन और सबसे लाश्ट में निर्भिया फंड की साइटा से जो स्कीम से चलाई जा रही हैं उनकी भ पुलिस की capability काफी कम है कि रेप से जुड़े cases पर अच्छे से investigation कर सकें कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि पुलिस दोस्यों को ग्रिफतार तो कर लेती हैं लेकिन दोस्यों के खिलाफ पुलिस मजबूती से case नहीं बना पाती और case जाता है जब court में मजबूत साक्षे यान कि एक खराब रोल देखने को मिलता है क्योंकि इवन रेप से जुड़े cases भी सालों साल लटकते रहते हैं आपने सुना ही होगा justice delayed is justice denied ऐसे जो case होते हैं उन पर तो 6 महिनों के अंदर अंदर फैसला आना चाहिए बिल्कुल भी delay नहीं होना चाहिए इस परकार के cases में तो ये समाज में एक message जाए कि आप इस परकार के घ्रनित अपराद करोगे आप बस नहीं स्कोगे और सबसे last में एक बात ये बोली जाती है कि महिलाओं को जो अपराद के सामना करना पड़ता है यानि worst sufferer जो है महिलाएं उनको rehabilitate करने में भी साहिता परदान करेगी ये division women safety division in ministry of home affairs चलते हैं आगे अगला आठकल इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में हैं क्या contest हैं इंटर स्टेट काउंसिल standing committee की meeting राजनात सिंग जो कि हमारे home minister है इनकी अध्यक्षता में हुई और पुंची commission की report पे deliberations हुई देखो सबसे पहले आप ये याद रखिएगा पुंची commission को 2005 म define कीजिए कि center और state के relations में किस परकार से बदलाव करने क्या हो सकता है तो अगर UPSC पूछती है तो पुंची commission किस बारे में गठित क्या गया था center state relations के ऊपर गठित क्या गया था पुंची commission को जिनोंने अपनी report सोपी 2010 में जो इस report के points हैं वो mains में use हो सकते हैं हाला कि prelim में UPS के दवारा सिरफ इतना पूछा जा सकता है कि पुंची commission कौन से issue पे था लेकिन points क्या थे वो mains में use हो सकते हैं हम बात करें interstate council की ये एक recommendatory body है कोई constitutional body नहीं है देखो हमारे सविधान के article number 263 में ये लिखा हुआ है कभी भी president women states के बीच या फिर states और center के बीच coordination establish करने के 1990 के आसपास president ने interstate council को establish किया था article 263 के अंदर काम क्या है इस council का देखो काम ये है कि अगर दो या दो से अधिक states के बीच किसी issue को लेके विवाद है या फिर states और center के बीच किसी issue को लेके विवाद है तो meeting होती है interstate council की और उस meeting में चर्चा होती है कैसे उस विवाद को सुल करते है कि supreme court में जाए जाए supreme court का दर्वाजा खटटाया जाए इस विवाद को लेके लेकिन अगर आपसी सहमती से और उस issue पर discussion करके इस platform पे अगर उस विवाद को सुलझा लिया जाता है तो ये हमारे federalism के लिए बहुत ही अच्छी बात है तो आप कह सकते हैं women states और states और center क के बीच coordination establish करती है ये body interstate council composition की बात करें तो prime minister chairman होते हैं interstate council के इसके लावा सभी राज्यों के मुख्यमंत्री अगर union territories में legislative assemblies हैं तो union territories के chief ministers for example Delhi और पूडिचेरी और जहां पे जिन union territories में legislative assembly नहीं है वहां के administrators इसके लावा six union ministers जो की cabinet रंके जिनको nominate किया गया हो prime minister के द्वारा ये सब members हैं ये हमने बात की interstate council की composition क्या है चलते हैं अगले article की तरफ अगला article रिमपैक exercise के बारे में हैं क्या contest हैं देखो USA ने invitation दिया था चाइना को रिमपैक exercise में party spread करने के लिए USA ने बोला था कि आप आए हम आपको invitation देते हैं लेकिन South China Sea में चाइना की aggressive activities को देखते हुए अब USA ने उस invitation to cancel कर दिया है USA ने बोला कि नहीं आपको आने के आप सकता नहीं है आप तो गरत काम कर रहे हो South China Sea में आप aggression दिखा रहे हो जो South China Sea की stability के लिए अच्छी बात नहीं है USA के experts का ये मानना है रिमपैक exercise का मकसद ही ये है कि Pacific region में विविन देशों के बीच विविन देशों की नेविस के बीच cooperation इस्टाबिस करना लेकिन चाइना के जो लक्षन है वो ठीक नहीं है चाइना जो disputed islands हैं उनको militarize कर रहा है देखो South China Sea और East China Sea में बहुत सारे disputed islands हैं यानि कई सारे देश हैं जो उन disputed islands पर अपना अपना दावा ठोकते हैं और कहते हैं ये islands हमारे हैं लेकिन चाइना काफी ज़्यदा aggression दिखाता है चाइना को ये लगता है कि हमारे पास power है इसलिए जो बाकी देश हैं जो disputed islands पर अ वहाँ पे अपनी military को तेनात करता जा रहा हैं वहाँ पे अपने weapons को तेनात करता जा रहा हैं जो कि इस reason की सांती के लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं हैं हम थोड़ा और background discuss करें रिंपक exercise में participate किया गया था चाइना के द्वारा 2014 में उसमें ये कहा गया था कि ये countries के बीच differences रहते हैं खास करके एक तरफ चाइना का camp है दूसरी तरफ USA का camp है अब चाइना इस exercise में participate कर रहा है इसका मतलब women देशों के बीच cooperation established हो जाएगा future में लेकिन अब एक बार फिर से USA ने फैसला किया है कि चाइना को इस exercise में invite नहीं किया जाएगा Rim Pack exercise देखो दो साल में एक बार organize होती है किसके दवारा US की जो Navy Pacific Fleet है इसके दवारा ये Rim Pack exercise को organize किया जाता है हवाई के Honolulu में ये एक unique opportunity होती है Pacific Rim Nations के बीच cooperation establish करने के लिए जैसा हमने डिसकस किया Women countries अपने अपनी power को यहाँ पे show करते हैं कि देखो हमारे पास ये capability है हमसे टकराने की आप जूर्त मत करना और देश दूसरे देशों की capability को भी देखते हैं मालीजिए इस joint exercise में USA की Navy आएगी करतब दिखाएगी तो चाइना को पता लगेगा अच्छा USA की Navy ये चीज कर सकती हैं उसी परकार से चाइना की Navy के द्वारा जो कुछ किया जाएगा अपने confidence को show करने के लिए USA को पता लग जाएगा कि हाँ चाइना की Navy इतनी strong है तो ये मोका होता है कई सारे observer nations भी हैं जैसे चाइना इकोडर इंडिया मेक्सिको फिलिपाइन्स रस्या ये सारे observer nations हैं इंड फूल टाइम मेंबर बनेंगे तब इनको पता होगा कि क्या कुछ होता है इस exercise में तब वो अपने ship को असानी से भेज़ केंगे अभी फिलाल observer nations अपने ship को नहीं भेजते और इंडिया भी observer nation है रिमपैक exercise का चलते हैं आगे आगे आगला अटकल बायो डिवेस्टी बोटी के दवरा जिसे establish किया गया था 2003 में क्यों अवोट दिया गया है क्योंकि इस committee reserve ने काफी एहम रोल निभाया है critically endangered bird ये देखो picture में जो आपको bird दिख रहा है इस पक्सी का नाम है बुगुन लियो सिचला इस bird को कंजव करने में काफी important रोल प्ले किया है committee reserve ने ये biodiversity award दिया गया है हम बात करें इस पक्सी की यानि बुगुन लियो सिचला की इस पक्सी को discover किया गया था 2006 में अनुचल परदेश के west coming जिले में पक्सी का जो नाम रखा गया है वो बुगुन कमिटी के सम्मान में रखा गया है बुगुन कमिटी रहती है आंधर परदेश को कंजव करने में इसी वजए से जो पक्सी का नाम है वो discover क्या गया है वो इसी कमिटी के नाम उपर रख दिया गया था 2006 में हम बात कर रहे थे इस पक्सी की बुगुन लियो सिचला की इस पक्सी की संख्या अभी फिलाल बहुत ही कम है 14 से 20 individual birds फिलाल है इस पक्सी के और इ 14 से 20 जो पक्सी है वो मिल जाते हैं otherwise कहीं और ये पक्सी नहीं मिलते हैं IUCN की red list के हिसाब से critically endangered category में आता है ये पक्सी बुगुन लियो सिचला चलते हैं आगे आगे एक चोटी सी information आप ये याद रखिएगा रुस्तम एक drone है अभी context ये है D.I.D.O के chairperson ने कहा है हम रुस्तम 2 को deliver कर देंगे Indian Armed Forces को जनी Navy को, Army को और Air Force को 2020 तक वैसे देखो काफी सारी details दी गई है आर्टिकल में कि 24 गंटे तक रुस्तम हवा में रह सकता है तीनो forces के दोरा इसका use किया जा सकता है USA का एक drone है predator उसी line पे रुस्तम को त्यार किया गया है ये सब information बहुत ज़दा important नहीं है अगर UPSC पूछेगी तो कई बार UPSC इस परकार से question पूछ लेती है कि रुस्तम क्य का है कोई missile है air to air drone है tank है क्या है तो आपको पता होने चाहिए कि रुस्तम एक परकार का drone है तो यह थी हमारी आज की discussion मैं आपसे question पूछता हूँ हमने editorial की वीडियो में कुछ facts discuss किये थे उन्हें के बारे में पूछता हूँ आपसे आप ये बताईए general data protection regulation कौन सी संस्था से स GDPR कौन सी organization से समधित है EU, SEO, BRICS, African Union बताईए इसका answer European Union है हमने आपको याद होगा article discuss किया था कि European Union ने नए standards अब implement कर दिये है data को protect करने के लिए general data protection regulation एक और question आपसे पूछता हूँ अल हिलाल एक newspaper है, आजादी से पहले कौन से हमारे freedom fighter के द्वारा ये newspaper publish किया गया था, options देता हूँ पहला option, जौहर लाल नहरू, दूसरा option, बाल गंगा धर्तिलक, तीसरा option, लाला लाज पत्राय, चोथा option, अबूल कलाम आजाद, मुलाना अबूल कलाम आजाद, आब बताईए चोथा answer बिल्कुल सही है, मुलाना अबूल कलाम आजाद के द्वारा ये newspaper publish किया गया था, अल हिलाल, हमने editorial वीडियो में discuss किये थे ये दोनों facts तो आज की discussion में फिलाल इतना ही है, नई, सुरुवाद से देख लेते हैं, अभी आज हमने क्या क्या discuss किया सबसे पहले हमने discuss किया, ministry of home affairs के अंदर एक women safety division को establish किया गया है, interstate council के बारे में हमने details से जाना, उसके बाद हमने rimpack exercise के बारे में जाना, ये वही article है, edit नहीं है, यहाँ पे अच्छे से edit है, उसके बाद हमने bio diversity award के बारे में जाना, और यहाँ पे सबसे last में, रुस्तों के बारे में हमने जाना, तो ये थी हमारी आज के discussion, फिलाल इस discussion में इतना ही है, thank you, thank you very much for discussion.